सत श्री अकाल दोस्तों, welcome to Guru Nanak Cares। आप सबका हार्दिक स्वागत है। लास्ट रिक्वेस्ट जो आई थी ना, मिस्टर प्रणशीश बनर्जी जी की रिक्वेस्ट थी, आज उस पर चर्चा करेंगे। बहुत important Banerjee ji, lot of thanks. ये आपने जो सवाल दिया, जो आपने आज टॉपिक दिया ना डिस्कशन का, it is really very important, ध्यान से समझिएगा। इन्होंने पूछा कि ना एल्डरली पेशेंट्स हैं, बुज़ुर्ग हैं या बढ़ती उम्र में हैं तो, और with history of COVID, COVID positive भी रह चुके हैं, तो ऐसे केस में अगर न्यूमोनिया हो जाए और वो भी सिवियर न्यूमोनिया, पहले मैं बताऊं आपको, अगर ये दो कंडीशंस हैं ना एक ही बंदे में, तो न्यूमोनिया होगा तो मोस्ट लाइकली सिवियर ही होगा, क्योंकि ऑलरेडी वो एज्ड हैं, एल्डरली हैं, बढ़ती उम्र, उम्र ज़्यादा है उनकी। सेकेंडली हिस्ट्री ऑफ कोविड है। कोविड नाइन्टीन जिसको पॉजिटिव हुआ है ना दोस्तों, वो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को एकदम से जैसे ना झंझोर के रख देता है। We have seen that, we have seen so many examples. पीछे कोविड के दौरान बहुत ज़्यादा ऐसी एग्जांपल्स हमने देखी जिसमें ना ये रेस्पिरेटरी एपरेटस, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम टोटली बिगड़ जाता है। और एल्डरली हैं तो इम्यूनिटी वैसे वीक रहती है, कई बार कॉन्करेंट और डिजीज रहते हैं, मोस्ट ऑफ द केस में हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ और ऐसे कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं। तो ऐसे केस में अगर न्यूमोनिया होगा ना तो मोस्ट लाइकली वो सिवियर स्टेज पे ही होगा, सिवियर न्यूमोनिया। ये कहने में ही आसान दिखता है लोग तो, लेकिन it is, it is a very severe condition. ये कोई आम, अ, बीमारी की चर्चा नहीं है। शुरुआती लक्षण कफ एंड कोल्ड से ही होते हैं। जो इनिशियल सिम्टम्स आते हैं ना, खांसी और नज़ला, ज़ुकाम, छींकें, ये सिंपल सिम्टम्स रहते हैं और आम सिंपल कॉमन हम, अ, ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं। अगर वो सिंपल वायरल है, फ्लू है सिम्टम्स, फ्लू के सिम्टम्स, तो वो कुछ दिनों में सही हो जाता है, ट्रीटमेंट लेने से आराम मिलता है। लेकिन अगर वो नहीं है, क्योंकि अंदर अगर न्यूमोनिया के, अ, पनप रहा है तो ये बिगड़ जाएगा, सिम्टम्स और वीकनेस रहेगी, खांसी जो कि सही नहीं हो रही है, बलगम भी आती है, जोर लगाने पे निकालनी पड़ती है, डिस्निया, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी रहती है, शिवरिंग है, हाई ग्रेड फीवर रहता है, इस प्रकार के सिम्टम्स साथ जुड़ते हैं। इन्वेस्टिगेशंस करवाएं, कंसल्ट अ फिजिशियन, इन्वेस्टिगेशंस करवाएं, और जब तक ये डायग्नोज प्रॉपर ना हो जाए ना, डोंट सेल्फ मेडिकेट। ये एक काम, अ, सिंपल सा, सिंपल सी बीमारी नहीं है दोस्तों। निमोनिया हम समझते हैं इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ है, हमारे फेफड़ों की बीमारी है, इन्फ्लेमेशन ऑफ द लंग्स, और ये भी ना डीप सीटेड रहती है। ये जो इन्फेक्शन है ना, जो हमारे एल्वियोलर सैक्स हैं या एयर सैक्स कह लें, वहाँ जाके दिक्कत बढ़ती है, फ्लूइड एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाता है। अब इसका कारण क्या रहता है? कुड बी ये बैक्टीरियल है, कुड बी वायरल है, फंगल इन्फेक्शन से भी हो सकता है। अगर तो वायरल है, कुछ समय के साथ ये सिम्टम्स में रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है, दवाएँ लेनी पड़ती हैं लेकिन, और बैक्टीरियल है फिर तो ये सौखा जाता नहीं, राइट। और जैसे ये बात कर रहे हैं पास्ट हिस्ट्री, अगर फ्लू की हिस्ट्री है या कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव रहा है ना, उस वजह से ये न्यूमोनिया हुआ है, it will be severe pneumonia. और एक कारण रहता है न्यूमोकॉकल डिजीज़। ये तीन चार प्रमुख, अ, कॉजेज़ कह लें जिस वजह से न्यूमोनिया हो जाता है। अब ऐसे केस में होम्योपैथी कैसे मदद पहुंचाती है वो आपके सामने रखता हूँ कुछ, अ, इंपॉर्टेंट रेमेडीज़ जो, अच्छा ये हम सब समझते हैं कि सिम्टम्स के आधार पर ही दी जाएंगी, दैट इज़ फॉर श्योर, है ना। और मैं ये भी बता चुका हूँ कि it is not a simple disease, तो सेल्फ मेडिकेशन कोशिश ना कीजिएगा। रिक्वेस्ट है कंसल्ट अ फिजिशियन, अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि सिम्टम्स अगर बदलते हैं दवा बदल जाती है। प्रमुख तीन इंपॉर्टेंट रेमेडीज़ मैं आपके सामने रखता हूँ, this is for knowledge only, आपके सामने बताता हूँ। सबसे पहले बहुत ही प्रोमिनेंट रोल जो अदा करती है, a major important remedy in homeopathy is antimonium tartaricum, antim tart जिसे हम कहते हैं। ये ना न्यूमोनिया में अक्सर दी जाती है, लेकिन मैं बताऊं अगर सिवियर न्यूमोनिया रह रहा है ना तो एंटीम टार्ट नंबर वन रेमेडी रहेगी। इसको तो इसकी इंपॉर्टेंस आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इवन अगर लास्ट स्टेज है न्यूमोनिया की, पेशेंट को इतनी दिक्कतें आ रही हैं, डॉक्टर लोग जवाब दे रहे हैं, इवन आफ्टर हॉस्पिटलाइजेशन भी इंप्रूवमेंट नहीं आ रही है, एंटीम टार्ट कैन वर्क मिराकल्स, इतनी बेहतरीन दवा। इसका प्रमुख लक्षण मैं बताऊं आपको, there is great rattling of mucus, chest के अंदर ना बलगम खड़कती है, बलगम से भरी पड़ी है चेस्ट, लेकिन बाहर नहीं आ रही, विद वेरी लेस एक्सपेक्टोरेशन, बाहर नहीं निकल रही है लेकिन अंदर जमा पड़ी है, तो वहाँ एंटीम टार्ट देंगे हम। अब ऐसे अगर कंडीशंस है ना, again I repeat, elderly patient है, हिस्ट्री ऑफ कोविड है और सीवियर न्यूमोनिया है, तो हमेशा माइल्ड, अ, पोटेंसी से ही स्टार्ट कीजिएगा, thirty C H to begin with, right. दूसरी इंपॉर्टेंट रेमेडी मैं रखता हूँ, दैट इज सेनेगा। सेनेगा भी न्यूमोनिया की बहुत अच्छी दवा रहती है, जहाँ ना म्यूकस जो है ना वो बहुत टफ है, प्रोफ्यूज है, बहुत ज़्यादा है, रैटलिंग होती है चेस्ट में, बहुत टफ है, प्रोफ्यूज है, मुश्किल से निकलता है। और एज्ड बंदे जो एल्डरली है ना पेशेंट्स, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सेनेगा। इसमें ना पेशेंट को ना चेस्ट में भारीपन महसूस होता है, ऑपरेशन है, जकड़न है, और जैसे वजन रखा गया चेस्ट पे, ये इंपॉर्टेंट सिम्टम रहता है। Senega again start with small potency. और तीसरी इंपॉर्टेंट दवा है दोस्तों, दैट इज फास्फोरस।
फॉस्फोरस अगेन मैं तीसरे नंबर पर ज़रूर ले रहा हूँ, लेकिन it's a marked medicine, it's a marked medicine for pneumonia, severe pneumonia में भी। It is not only for good for pneumonia, केवल न्यूमोनिया के लिए नहीं, लेकिन ये ब्रोंकाइटिस में भी दी जाती है, ये इवन ट्यूबरकुलोसिस के केसेस में इससे क्योर हुए हैं। तो फॉस्फोरस जहाँ हमारा लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्टेड रहता है ना, वहाँ फॉस्फोरस इज इंपॉर्टेंट रोल। आपको एक बात और बताऊँ, जैसे भी लक्षण स्टार्ट भी हो रहे हैं ना, ये जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हैं, अपर हैं या लोअर है, अगर स्टार्ट ही हुए हैं ना, तो वो ना बिगड़े, फॉस्फोरस की सिंगल डोज से हम उसको वहीं रोक सकते हैं, वो डीप सीटेड ना हो जाए कहीं इन्फेक्शन। यहाँ भी इम्पोर्ट-, ये इंपॉर्टेंट रोल रहता है इसका, ठीक है दोस्तों। दवाएं तो और भी बहुत सारी रेमेडीज़ बहुत आती हैं अगर सीवियर न्यूमोनिया की बात करें, लेकिन I restrict my talk to today's discussion. जो उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी थी मिस्टर बनर्जी ने कि ये ये कंडीशंस हैं, ऐसी कंडीशंस में अगर सीवियर न्यूमोनिया हो रहा है, एल्डरली पेशेंट है, हिस्ट्री ऑफ कोविड है, तो ऐसे केस में कौन सी इंपॉर्टेंट दवाएँ रहेंगी। ये तीन इंपॉर्टेंट दवाएँ रहेंगी। कंसल्ट योर फिजिशियन, डॉक्टर की सलाह लेके दवा प्रयोग में लाएँ तो बेहतर होगा। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप तक, अ, ज़रूर लाभ पहुँचेगा। आज के वीडियो से आपको, अ, हेल्प मिलनी चाहिए। जुड़े रहें दोस्तों Guru Nanak Cares के साथ फॉर मोर सच इन्फॉर्मेशनल वीडियोस। आप अपने डाउट्स, अपने सुझाव कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। You can mail me at Guru Nanak Cares at Gmail dot com. जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। अ, अपना ख्याल रखिएगा। Take care, God bless.